हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल learn EverMore पे। आज हम Current Affairs के अक्टूबर मंथ 2023 के काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने वाले हैं जो आपके हर एग्जाम में आते ही हैं। Current Affairs आप सभी को पता है कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे किसी भी एग्ज़ाम को फाइट करने के लिए। चलिए शुरू करते हैं। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में भारत को 125 देशों में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? पहले हम पता करते हैं ग्लोबल हंगर इंडेक्स होता क्या है। वैश्विक भूखमरी सूचकांक, जो विश्व की जो भूखमरी का आंकड़े, अलग-अलग देशों में लोगों को खाने की चीज़ें कैसे और कितनी मिलती हैं, यह उसे दिखाने का एक साधन है ग्लोबल हंगर इंडेक्स। और इसका सूचकांक हर साल ताज़ा आंकड़ों के साथ जारी किया जाता है। इस सूचकांक के जरिए विश्व भर में भूख के खिलाफ चल रहे अभियान की उपलब्धि और नाकामियों को दर्शाया जाता है। आपको समझ आ गया होगा ग्लोबल हंगर इंडेक्स क्या होता है। अब देख लेते हैं कि भारत का इसमें से कौन सा स्थान है 125 देशों में से। जो हमारा जो भूख का जो आंकड़ा है वो कितना है, वो है 111वां स्थान। हाल ही में जारी ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 के अनुसार भारत को लेकर एक डराने वाली रिपोर्ट सामने आई है। बता दें कि 125 देशों के लिए की गई रैंकिंग में भारत 111वें पायदान पर आया है। बहुत टेंशन वाली बात है फ्रेंड्स, 111वें स्थान पे है भूखमरी के लिए। पड़ोसी देशों से तुलना की जाए तो भूखमरी के मोर्चे पर भारत की हालत पाकिस्तान, बांग्लादेश और श्रीलंका से भी खराब है। इस बार की रिपोर्ट में श्रीलंका 60वें, पाकिस्तान 102वें और बांग्लादेश 81वें और नेपाल 69वें उनहत्तरवें स्थान पर है। तो इंडिया का भी बहुत बुरा हाल है भूखमरी को लेकर। इंडिया में काफ़ी ज़्यादा भूखमरी और गरीबी देखने को मिल रही है आजकल फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व दृष्टि दिवस वर्ल्ड साइट डे किस तारीख को मनाया जाता है? ये मनाया जाता है अक्टूबर महीने के दूसरे गुरुवार को, ठीक है, याद रखना आपने। हाल ही में 12 अक्टूबर 2023 को दुनिया भर में विश्व दृष्टि दिवस second Thursday of October month मनाया गया है। इस दिवस को प्रतिवर्ष अक्टूबर महीने के दूसरे गुरुवार को मनाया जाता है, इसलिए अब की बार इसे 13 अक्टूबर को मनाया गया है। इस साल इस दिवस की theme love your eyes at work रखी गई है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये भी पूछा जा सकता है कि वर्ल्ड साइट डे की थीम इस साल मतलब 2023 में क्या रखी गई है। तो love your eyes at work मतलब काम पर अपनी आंखों से प्यार कीजिए। इतना ज़्यादा इन पे स्ट्रेस मत डालिए कि काम करते करते आप भूल ही जाएं। ओके, याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कौन व्यक्ति हाल ही में Indo American chamber of commerce IACC के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष बने हैं? वो बने हैं पंकज वोहरा। हाल ही में 69 वर्षीय चार्टर्ड अकाउंटेंट पंकज वोहरा ने उद्योग मंडल Indo American chamber of commerce के राष्ट्रीय अध्यक्ष का पदभार संभाल लिया है। चार दशकों से अधिक के पेशेवर अनुभव के साथ वोहरा वर्तमान में Pankaj Vohra and company chartered accounts में वरिष्ठ भागीदार के रूप में कार्यरत हैं। आईएसीसी भारत में चौदह कार्यालयों और अमेरिका में 27 साझेदार संगठनों वाला 55 साल पुराना उद्योग मंडल है। तो आईएसीसी जो American Indo American chamber of commerce है, उसके जो नए अध्यक्ष बने हैं फ्रेंड्स, वो बने हैं पंकज बोहरा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हर वर्ष दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस यानी कि इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 11 अक्टूबर को। ओके फ्रेंड्स, हाल ही में 11 अक्टूबर 2023 को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया है। इस दिवस को प्रतिवर्ष 11 अक्टूबर को परिवार, समाज और देश के लिए बालिकाओं के महत्व को दर्शाने के लिए मनाया जाता है। इस वर्ष इस दिवस की theme invest in girls right, our leadership, our well being रखी गई है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो इस बार जो इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे मनाया गया है उसकी थीम क्या रखी गई है। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफ़ी एग्जाम्स में आ सकता है आपके, तो ये आपने याद रखना है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिका की क्लॉडिया गोल्डिन को किस क्षेत्र में वर्ष 2023 का नोबेल पुरस्कार मिला है? ये मिला है फ्रेंड्स अर्थशास्त्र में। हाल ही में अर्थशास्त्र के लिए वर्ष 2023 के नोबेल पुरस्कार विजेता की घोषणा हुई है, जिसमें इस वर्ष यह पुरस्कार अमेरिका की क्लॉडिया गोल्डन को मिला है। और ये देखिए इसलिए क्यों मिला है इनको, ये पुरस्कार इसलिए मिला है क्योंकि इन्होंने लेबर मार्केट में महिलाओं की भागीदारी पर रिसर्च की थी। इनकी रिसर्च से लेबर मार्केट में महिलाओं के प्रतिनिधित्व में समय के साथ आए बदलाव और काम में जेंडर गैप के कारणों के मुख्य सोर्स के बारे में बताया गया है। इन्होंने जो लेडीज जो काम करती हैं उनके लिए काफ़ी काम किया है, इसके लिए इसमें इन्होंने रिसर्च की, इसके लिए जो है इन्हें इस पुरस्कार से नवाजा गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अब। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे किस तारीख को मनाया जाता है? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
ये मनाया जाता है फ्रेंड टेंथ अक्टूबर को। हाल ही में 10 अक्टूबर 2023 को दुनिया भर में विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस मनाया गया है। यह दिवस प्रतिवर्ष 10 अक्टूबर को मानसिक स्वास्थ्य की देखरेख के लिए मनाया जाता है, क्योंकि आजकल लोग मेंटल स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंजाइटी से लेकर हिस्टीरिया, डिमेंशिया, फोबिया जैसी मानसिक बीमारी के शिकार बन रहे हैं। आजकल ऑल ओवर द वर्ल्ड ज़्यादातर हंड्रेड में से एट्टी परसेंट लोग जो हैं मानसिक रोग के शिकार हैं फ्रेंड्स। आपको पता है कितने ज़्यादा डिप्रेशन में हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रह रहे हैं। तो इसको मना मनाने के लिए उनको प्रेरणा दी जाती है कि आप ज़्यादा स्ट्रेस ना लें। उनके लिए नए नए कैंप्स लगाए जाते हैं जिसमें जो है उनको जो है थोड़ा सी गाइडेंस दी जाती है, काउंसलिंग की जाती है उनकी, ठीक है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में राजस्थान में तीन नए जिले बनाने की घोषणा हुई है। अब राज्य में जिलों की कुल संख्या हो गई है, कितनी हो गई है? वो हो गई है फ्रेंड्स 53। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने राज्य में तीन नए जिले बनाने की घोषणा की है, जिसके अनुसार अब राज्य में जिलों की संख्या 50 से बढ़कर तिरपन हो गई है। इन तीन जिलों में कुचामन, सुजानगढ़ और मालपुरा का नाम शामिल है, ठीक है। इन तीन जिलों के आप नाम भी याद रखना और इनकी संख्या भी याद रखना कि अब पहले से कितने हो गए हैं, तो तीन बन गए हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व डाक दिवस वर्ल्ड पोस्ट डे कब मनाया जाता है? इसका जो सही उत्तर है वो है नाइन अक्टूबर को। नौ अक्टूबर 2023 को दुनिया भर में विश्व डाक दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को प्रतिवर्ष 9 अक्टूबर को मनाने का उद्देश्य आम आदमी और कारोबारियों की रोजाना की जिंदगी सहित देश के सामाजिक और आर्थिक विकास में डाक क्षेत्र के योगदान के बारे में जागरूकता लाना है। और इसकी भी थीम देख लेते हैं। तीन चार क्वेश्चन में आपको थीम बताइए, किसी की भी आ सकती है। इसकी थीम को भी आप ध्यान से देखिए। Together for trust, collaborating for a safe and connected future, ये जो है इसकी थीम रखी गई है, ये आपने याद कर लेनी है। एक क्वेश्चन थीम से रिलेटेड ज़रूर आता है फ्रेंड्स। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में आयोजित हुए एशियन गेम्स 2023 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये जीते हैं 107। डिटेल में देख लेते हैं किस किस में क्या क्या लिया है। आयोजित हुए एशियन गेम्स 2023 में भारत ने विभिन्न प्रकार के खेलों में कुल 107 पदक अपने नाम किए हैं, जिनमें 28 गोल्ड, 38 सिल्वर और 41 ब्रॉन्ज मेडल शामिल हैं। ये आपने याद रखना है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नरगिस मोहम्मदी को शांति के क्षेत्र में वर्ष 2023 का नोबेल पुरस्कार मिला है। एक तो ये क्वेश्चन पहले ही अपने आप में बन गया है कि किसको मिला है, नरगिस मोहम्मदी को, जो यह सम्मान पाने वाली अब तक की कौन सी महिला बनी है? ये बनी है 19वीं महिला।
ओके, शांति के लिए दुनिया के सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार यानी नोबेल पुरस्कार की घोषणा हुई है। वर्ष 2023 के लिए शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार ईरान की जेल में बंद नरगिस मोहम्मदी को दिया गया है। देखिए, ईरान की रहने वाली थी लेकिन जेल में बंदी भी थी ये। इनको यह पुरस्कार इसलिए मिला क्योंकि इन्होंने ईरान में महिलाओं के उत्पीड़न के खिलाफ उनकी लड़ाई और मानवाधिकारों और स्वतंत्रता को बढ़ावा देने में अहम योगदान दिया है। ओके फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 8 अक्टूबर 2023 को भारतीय वायुसेना ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो ये मनाया है 91वां यानी कि इक्यावनवां। 8 अक्टूबर 2023 को भारतीय वायुसेना ने अपना इक्यानवां स्थापना दिवस मनाया है। इस स्थापना दिवस को वायुसेना दिवस के रूप में भी जाना जाता है। वायुसेना का गठन आज़ादी से 15 साल पहले 8 अक्टूबर 1932 को हुआ था और इस वर्ष इसकी जो थीम रखी गई वो रखी गई आईएएफ यानी एयर पावर बियॉन्ड बाउंड्रीज, ये रखी गई है। ये आपने याद रखना है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कौन व्यक्ति हाल ही में रिलायंस रिटेल के जियो मार्ट के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं? वो बने हैं M S Dhoni. Okay, Reliance retail के जियो मार्ट ने क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। इस नियुक्ति के बाद अब धोनी कंपनी की 45 सेकंड की प्रमोशनल फिल्म में नजर आएंगे। यह ग्राहकों को उनकी सभी खरीदारी ज़रूरतों के लिए वन स्टॉप शॉप ऑफर करने की कंपनी की योजना का हिस्सा है। समझ आ गया होगा आपको इससे, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। किस देश के लेखक जॉन फॉसे को साहित्य के क्षेत्र में वर्ष 2023 का नोबेल पुरस्कार मिला है? ये मिला है नॉर्वे के लेखक को। ओके, साहित्य के लिए दुनिया के सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार यानी नोबेल पुरस्कार की घोषणा हुई है। वर्ष 2023 के लिए नोबेल पुरस्कार नॉर्वे के लेखक जॉन फॉसे को उनके नाटकों और गद्य के लिए दिया गया है। पिछले वर्ष यह नोबेल पुरस्कार फ्रांसीसी लेखिका एनी एनॉक्स को दिया गया था। तो आपने ये भी याद रखना है कि पिछले साल किसको मिला था और इस वर्ष किसको मिला है, 2022 और 2023 में किस किस को मिला है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कौन व्यक्ति हाल ही में आरबीआई के नए कार्यकारी निदेशक मींस एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बने हैं? आरबीआई का आपको सबको पता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसके जो नए जो हैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौन बने हैं? वो बने हैं मनीष कपूर।
रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने मनीष कपूर को अपना नया कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त किया है। इस प्रकार अब कपूर आर्थिक और नीति अनुसंधान विभाग को संभालेंगे। इस नियुक्ति से पहले वह मौद्रिक नीति विभाग के प्रभारी सलाहकार और मौद्रिक नीति समिति के सचिव थे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में कौन कनाडा इंडिया फाउंडेशन द्वारा ग्लोबल इंडियन अवार्ड से सम्मानित होने वाली प्रथम महिला बनी है? वो बनी है सुधा मूर्ति। मशहूर लेखिका सुधा मूर्ति को इंडो कैनेडियन समारोह में कनाडा इंडिया फाउंडेशन द्वारा ग्लोबल इंडियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ग्लोबल इंडियन अवार्ड प्रतिवर्ष एक प्रमुख भारतीय को दिया जाता है जिसने अपने चुने हुए क्षेत्र में एक प्रमुख छाप छोड़ी हो, और इस अवार्ड के तहत पचास हजार अमेरिकी डॉलर की राशि दी जाती है। ध्यान रहे कि इससे पहले सुधा मूर्ति के पति को भी 2014 में यही पुरस्कार दिया गया था। देखिए कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हस्बैंड वाइफ दोनों को ही यही पुरस्कार मिला है ग्लोबल इंडियन अवार्ड पर, लेकिन 2023 का आपने याद रखना है किसको मिला है, सुधा मूर्ति जी को। ओके, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में कितने वैज्ञानिकों को भौतिकी के क्षेत्र में वर्ष 2023 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये दिया गया है तीन वैज्ञानिकों को। तो देख लेते हैं कौन-कौन से वैज्ञानिक हैं। भौतिकी के लिए दुनिया के सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार यानी नोबेल पुरस्कार की घोषणा हुई है। 2023 के लिए Pierre Agostini, Ferenc Krausz and Anne L'Huillier को संयुक्त रूप से यह पुरस्कार दिया गया है। ध्यान दें कि इनको यह सम्मान इलेक्ट्रॉन्स पर स्टडी के लिए दिया गया है। ओके, ये भी पूछ सकते हैं कि किस बेस पे मिला, और तीनों को इकट्ठे मिला है ये कंट्रीब्यूशन में ये प्राइज। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 2 अक्टूबर 2023 को भारत भर में लाल बहादुर शास्त्री की जयंती मनाई गई है, जो भारत के कौन से प्रधानमंत्री थे? वो थे भारत के दूसरे प्रधानमंत्री। 2 अक्टूबर 2023 को पूरे भारत में पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की जयंती मनाई गई। लाल बहादुर शास्त्री भारत के दूसरे प्रधानमंत्री थे। उन्होंने अपने कार्यकाल के दौरान देश में दूध का उत्पादन बढ़ाने हेतु एक राष्ट्रीय अभियान चलाया, जिसे श्वेत क्रांति के रूप में जाना जाता है। इसके साथ ही उन्होंने एक नारा दिया, जय जवान और जय किसान। उससे भी ये लोग ये काफ़ी फेमस रहे कि जय जवान जय किसान किसका दिया हुआ नारा है, वो दिया गया है लाल बहादुर शास्त्री जी का, जो भारत के दूसरे प्रधानमंत्री थे। ओके, आपने ये याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हाल ही में वैज्ञानिकों ने दुनिया के आठवें महाद्वीप का नक्शा जारी किया है, जिसका नाम है, सुनने से ही कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लग रहा है, उसका नाम है जीलैंडिया। हाल ही में वैज्ञानिकों ने एक नए महाद्वीप की खोज की है। इस महाद्वीप का नाम जीलैंडिया है। हालांकि इसके कुछ हिस्से पर ही हम लोग जा सकते हैं, क्योंकि इसका 94% हिस्सा पानी के नीचे है।
भूवैज्ञानिकों और भूकंप वैज्ञानिकों ने एक अंतर्राष्ट्रीय टीम ने टेक्टोनिक्स पत्रिका में, पत्रिका का नाम भी आपको पूछा जा सकता है कि कौन सी पत्रिका में जो है ये मैप जो है प्रकाशित किया गया, तो ये प्रकाशित किया गया टेक्टोनिक्स पत्रिका में ये मैप के अपडेट प्रकाशित किए गए हैं। इस प्रकार 18.9 लाख वर्ग किलोमीटर में फैले इस महाद्वीप का 94% हिस्सा पानी में समाया हुआ है। बाकी बचे 6% हिस्से में न्यूजीलैंड और छोटे द्वीप मौजूद हैं। तो देखिए सुनने से ही कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी तक सात महाद्वीप थे, लेकिन अब नया एक और महाद्वीप, आठवां महाद्वीप जीलैंडिया जो है दुनिया के नक्शे में प्रकाशित हो जाएगा। ओके, चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन करते हैं। 29 सितंबर 2023 को दुनिया भर में मनाए गए विश्व हृदय दिवस की थीम रखी गई है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये थीम क्या रखी गई? Use heart no heart. Okay, 29 सितंबर 2023 को दुनिया भर में विश्व हृदय दिवस मनाया गया है। यह दिवस प्रतिवर्ष हृदय के प्रति जागरूकता पैदा करने और हृदय संबंधी समस्याओं से बचने के लिए हर साल 29 सितंबर को ही मनाया जाता है। इस वर्ष इस दिवस की theme use heart no heart रखी गई है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, तो आपने इसको ध्यान से याद रखना है। ओके, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Current affairs से रिलेटेड मैंने आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी इस वीडियो में दी है, जिसमें काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन कवर किए गए हैं। अब नेक्स्ट मंथ की ऐसे ही current affairs की बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी लेकर आपके सामने बहुत जल्द हाजिर होंगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching.